सो हेलो गाइस, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Jobs 4u में। देखिए, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा एक नई वैकेंसी की नई और फ्रेश काफ़ी ज़्यादा अच्छी वैकेंसी की अपडेट है जो कि आई है भाई Saraswat Cooperative Bank Bank Limited की ओर से। काफ़ी ज़्यादा अच्छी वैकेंसीज है और कितने पदों पे वैकेंसीज आउट हुई है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कौन-कौन एलिजिबल है, जॉब लोकेशन कहाँ पे रहने वाली है, कैसे इसको अप्लाई करना है, सारा इस वीडियो डिस्कशन, सादा सारा चीज़ इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे, तो एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। देखिए, जिसमें पेशेंस है वो वीडियो में बने रहें, बाकी आप लोग डिस्क्रिप्शन को चेक करके वहाँ पे विजिट करके सारा डिटेल ले सकते हैं और जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी जो चीज़ सुनना चाहते हैं वो सुने और अच्छे से समझे, उसके बाद इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने क्या करा, डायरेक्टली इसका जो अप्लाई करने वाला प्रोसीजर है ऑनलाइन रिक्रूटमेंट के लिए, यहाँ पे जो पोर्टफोलियो जब आप, जब आप अप्लाई करने के लिए आएंगे तो यहाँ पे जो होगा, जिसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाना है, उसको मैंने ऑलरेडी ओपन कर रखा है। तो चलिए मैं आपको बिल्कुल शॉर्ट चीज़ में बताऊंगा, शॉर्ट टर्म में कौन-कौन एलिजिबल है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, सारा चीज़ आपको बताने वाला हूँ, तो एंड तक ज़रूर बने रहना। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। तो भाई यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया, ये जो वैकेंसीज आउट हुई है बेसिकली Saraswat Bank Recruitment है। और यहाँ पे देखिए, चलिए मैं आपको शॉर्ट इन्फॉर्मेशन अच्छे तरीके से देता हूँ इस वैकेंसीज की ओवरव्यू। तो देखिए, I hope आप सभी को दिखाई दे रहा होगा ये चीज़। तो ऑर्गेनाइजेशन में अगर मैं बात करूँ तो Saraswat Cooperative Bank Limited की ओर से ये जो है वैकेंसीज आउट हो चुके हैं। Then उसके बाद क्या है, पोस्ट नेम में जूनियर ऑफिसर के लिए स्टार्टिंग डेट हो चुके हैं 22 दिसंबर 2021 से ऑनलाइन अप्लाई होना स्टार्ट हो चुका है, यानी कि आज से ही। और इसको क्लोजिंग डेट आप लोग देख सकते हैं इक्कीस, thirty first December two thousand twenty one, यानी कि आप लोग के पास इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए काफ़ी कम दिन है, 8 दिन ही है अगर मैं आज को कैलकुलेट करूं तो। तो प्लीज़ आप लोग जल्दी से जल्दी अप्लाई करिएगा इस वैकेंसीज के अपडेट को देखने के बाद। Then apply application mode की मैं बात करूं तो online application apply होना है और कैटेगरी में बैंक जॉब है। और जॉब लोकेशन की अगर मैं बात करूं तो Mumbai और Pune दो जगह, यानी कि महाराष्ट्र में इसकी जॉब लोकेशन रहने वाली है। ऑफिशियल साइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे है W W dot Saraswat bank dot com. Okay, so यहाँ पे चलिए और देखिए ये इसका क्या है, ऑफिशियल पीडीएफ है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं Saraswat Bank, Saraswat Cooperative Bank Limited schedule bank, और यहाँ पे 300 पदों पर यहाँ पे जूनियर ऑफिसर्स के लिए वैकेंसीज आउट हो चुकी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कौन सा पोस्ट है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ पोस्ट नेम की तो यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं Saraswat Bank require 300 junior officer marketing and operations circle cadre for I its branches in Mumbai, MMRDA and Pune. तो दो, दो जॉब लोकेशन में यहाँ पे आपकी जॉब लोकेशन रहने वाली है, Mumbai और Pune में, बेसिकली महाराष्ट्र में रहने वाली है। अब इनिशियल क्वालिफिकेशन की मैं बात करूँ तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं graduate and graduate in any discipline. अगर आप ग्रेजुएट हैं, अगर आपने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करना है, चाहे किसी भी डिसिप्लिन में हो, किसी भी स्ट्रीम में हो, अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखा है तब आप इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ एक्सपीरियंस की तो minimum 1 year in bank subsidiary of bank या फिर एन बी एफ सी या फिर डी एस ए या फिर क्रेडिट सोसाइटीज़। तो देखिए आपके पास अगर इन इनमें से किसी भी एक फील्ड में एक साल का एक्सपीरियंस है मिनिमम, अगर इससे ज़्यादा है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बैंक सेक्टर में अगर आपके पास मिनिमम एक साल का एक्सपीरियंस है तब आप इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए पूर्णतः एलिजिबल हैं। और एज लिमिट में बात करूं तो देखिए आपका बेसिकली एज काउंट किया जाएगा 1 दिसंबर 2021 के हिसाब से, जिसके तहत आपका जो एज है वो 30 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। बाकी यहाँ पे आप लोग और अच्छे से पढ़ सकते हैं जो चीज़ यहाँ पे दिया गया है। और अप्लाई करने का लिंक तो ऑलरेडी ओपन हो चुका है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाना है, तो आप लोग प्लीज़ वहाँ पर विजिट करिएगा और अच्छे से पढ़िएगा सारा चीज़ और अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट से रिलेटेड मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि इस वैकेंसी को ऑनलाइन अप्लाई करने का जो डेट है वो ऑन हो चुका है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 21 दिसंबर 2021 से, और इस वैकेंसी को अप्लाई करने का लास्ट डेट है ट्वेंटी सेकेंड सॉरी यहाँ पे इस वैकेंसीज को अप्लाई करने का लास्ट डेट यहाँ पे 31 December 2021 है। और बेसिकली मैंने एक चीज़ कहा था, ये जो वैकेंसीज आउट हुई है इक्कीस दिसंबर 2021 से और अप्लाई होना स्टार्ट हो चुका है 22 दिसंबर 2021 से। बाकी और सारा चीज़ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाना है। अप्लाई कैसे करना है उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा जहाँ पर आपको जाना है और click here for new registration पर क्लिक करना है। और आपको क्या है फॉर्म में आप आपका जो बेसिक डिटेल होता है वो अच्छे से फिलअप करना है। तो और यहाँ पे देखिए अगर मैं बात करूँ एप्लीकेशन फ़ी वगैरह की, तो एप्लीकेशन फ़ी में यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे सात सौ पचास रुपये का फ़ी फॉर्म सबमिटिंग फ़ी जो है रखा गया है बाकी सारे कैंडिडेट्स के लिए। ओके, और यहाँ पे आ, सारस्वत बैंक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप लोग आराम से पढ़ ही सकते हैं, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था। देन उसके बाद क्या है कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बैचलर डिग्री होनी चाहिए विद लिस्ट, मतलब एटलीस्ट आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम में अगर आपने कंप्लीट कर रखा है। अगर आप अगर आपने मास्टर कंप्लीट कर रहा है तो उसमें क्या है मिनिमम फिफ्टी परसेंट होने चाहिए अगर आपने पीजी के बतौर अगर आप अप्लाई करते हैं तब। और बाकी एक्सपीरियंस वगैरह से रिलेटेड मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है क्योंकि उसमें ऑलरेडी मेंशन है वो सारी चीज़ें। तो एज लिमिट में बेसिकली आपका काउंट किया जाएगा एक दिसंबर 2021 के हिसाब से, जिसके अनुसार आपका जो एज है एटलीस्ट थर्टी से एबव नहीं होना चाहिए, वो टर्म्स कंडीशन में दिया गया है। आई होप आप सबने वो चीज़ पढ़ा होगा। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसमें सिलेक्शन कैसे होना है, सारस्वत बैंक में सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहने वाला है, तो देखिए इसके लिए दो स्टेज में आपका बेसिकली सिलेक्शन होना है, जिसमें पहला स्टेज होता है ऑनलाइन एग्जाम के बतौर, है ना, एग्जाम ऑनलाइन एग्जाम कराया जाएगा। आई होप कि ये सीबीटी टेस्ट ही हो। और जैसे एग्जामिनेशन होता है और जो कैंडिडेट एग्ज़ाम क्लियर करता है, एग्ज़ाम क्वालिफाई करता है, फिर वो कैंडिडेट एलिजिबल हो जाएंगे इंटरव्यू के इंटरव्यू राउंड के लिए। और जो कैंडिडेट इंटरव्यू और ऑनलाइन एग्जामिनेशन दोनों क्लियर करते हैं, फिर वो कैंडिडेट उस जॉब के लिए एलिजिबल हो जाएंगे उस जॉब को करने के लिए। ओके, और यहाँ पे देखिए सारस्वत बैंक का एग्ज़ाम पैटर्न अगर मैं बात करूँ तो फिर यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जिसमें ऑनलाइन एग्जामिनेशन होना है, जिसमें सबसे पहले क्या होगा, जनरल जनरल अवेयरनेस होगा या फिर जो फाइनेंस अवेयरनेस है उनसे रिलेटेड का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे।
तो यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो 50 क्वेश्चन होंगे और मिनिमम जो है पचास मार्क्स के जो एग्जामिनेशन होंगे, जिसके लिए 35 मिनट्स का आपको टाइम ड्यूरेशन डिवाइड रहेगा। देन उसके बाद सेकंड है आपका जनरल इंग्लिश से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, फिर उसके बाद रीजनिंग एबिलिटी और कंप्यूटर एप्टीट्यूड से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, फिर क्वांटिटी एप्टीट्यूड से। तो यहाँ पे सारे में आपको 50-50, केवल इंग्लिश लैंग्वेज में आपको 40 अंक और 40 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आ, सारे क्वेश्चन के लिए एक मार्क्स रहेगा। और इसमें देखिए यहाँ पे एक चीज़ और आपको पढ़ना पड़ेगा आ, कि यहाँ पे देखिए ये जो पेपर है यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं। पहले the exam will be conduct in the English language only and three and there will be one fourth marks penalty of each wrong answer. मतलब क्या है कि ये जो एग्ज़ाम है वो केवल आपको यहाँ पे जो एग्जामिनेशन है वो केवल इंग्लिश इंग्लिश लैंग्वेज में ही मिलेगा, हिंदी लैंग्वेज में एग्ज़ाम नहीं होगा। तो आप इस चीज़ को पहले से अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा कि एग्ज़ाम का पैटर्न जो भी यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा, अभी जो आप मैं डिस्कशन कर रहा था, लैंग्वेज क्या है, इंग्लिश रहने वाला है। और देखिए अगर आप इस मार्क्स, अगर आपको इस एग्ज़ाम को क्लियर करना होगा तो फिफ्टी परसेंट एटलीस्ट मार्क्स लाने होंगे ऑनलाइन एग्जामिनेशन में, तभी आप क्या है ऑनलाइन जो इंटरव्यू होगा उसके लिए आप पात्र होंगे, एलिजिबल होंगे। तो आप अच्छे से पेपर के लिए पढ़िएगा। और देखिए अगर आपका आंसर रॉन्ग होता है तो यहाँ पे वन हाफ फोर का यहाँ पे कट ऑफ है, है ना, मतलब एक चौथाई अंक काट दिया जाएगा। अगर आपको, अगर आपका एग्ज़ाम में मार्क्स गलत होता है तो आप उस चीज़ का बढ़िया से ध्यान रखिएगा। तो बाकी यहाँ पे जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं वो टोटल 190 अंक का यहाँ पे पेपर होगा। तो मतलब 190 अंक, अ, 190 क्वेश्चंस होंगे जिसके लिए 200 अंक निर्धारित होंगे और टोटल यहाँ पे 160 मिनट का आपको टाइम ड्यूरेशन मिलने वाला है। तो काफ़ी अच्छा है। आई होप, अ, किसी को लेके, मतलब एग्ज़ाम्स को लेके किसी के दिमाग में और कुछ कंसर्न ना हो रहा होगा। बाकी अगर आपके मन में और कोई सवाल है, कोई विचार है, कोई सुझाव है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिएगा। मैं आपको उसका इस वैकेंसी से रिलेटेड जितनी भी इन्फॉर्मेशन हो सकती है मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। बाकी यहाँ पे देखिए ऑनलाइन अप्लाई करने का प्रोसीजर यहाँ पे दिया गया है। आप लोग बेसिकली आपका जो भी है नाम वगैरह यहाँ पे पूछा गया, तो आप लोग प्लीज़ यहाँ पे आप अपना फ़ोटो वगैरह सबमिट वगैरह कर सकते हैं। बाकी आप लोग यहाँ पे जो भी है आप कहाँ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, प्रीफर वर्क लोकेशन, आप Mumbai जॉब, Mumbai या फिर Pune के लिए, तो आपको जहाँ भी सेलेक्ट करना होगा आप अपने, आ, आप अपने हिसाब वहाँ पे सिलेक्शन कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। बाकी और चीज़ें हैं यहाँ पे, आ, सारा चीज़ एक ही, मेरे ख्याल से एक ही चीज़ एक ही पेज में यहाँ पे दिया गया सेटअप वगैरह। फिर देन उसके बाद पेमेंट गेटवे ओपन होगा। तो ये थी आज की नोटिफिकेशन। आई होप आप सभी को पसंद आया होगा। हो सकता है कुछ चीज़ें छूट गई होंगी ज़रूर, तो अगर कोई चीज़ में और लेके आप लोग को डाउट होते तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें। तो फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक सबको बाय बाय, have great day, जय हिंद, वंदे मातरम।